बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Assalam alaikum students, my name is Muhammad Yahya Saddam and you are watching Engineer Muhammad Yahya YouTube channel. जो लेक्चर आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं that is the Man of the Crowd by Edgar Allan Poe. आज के इस लेक्चर में हम ऑथर के इंट्रोडक्शन को डिस्कस करेंगे, स्टोरी के थीम को डिस्कस करेंगे, इसके क्रिटिकल एनालिसिस को डिस्कस करेंगे, इसकी समरी को डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ हम इस स्टोरी में यूज किए गए इंपॉर्टेंट सिंबल्स को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर।
सबसे पहले हम राइटर के बारे में जानते हैं। तो edgar allan poe 1809 में पैदा हुए और 1849 में इनकी डेथ हो गई। ये एक अमेरिकन ऑथर, पोइट, एडिटर और लिटरेरी क्रिटिक थे, जिन्होंने अमेरिकन रोमांटिक मूवमेंट में एक लीडिंग फिगर के तौर पर भी काम किया। ये मूवमेंट 1830 से 1870 तक जारी रही और इसमें काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ हुई थी लिटरेचर में, काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुई थी रिगार्डिंग इंट्यूशन, इमेजिनेशन और इंडिविजुअलिज्म। हमारे जो राइटर हैं वो अपनी टेल्स ऑफ मिस्ट्री और मैकबर की वजह से काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं। मैकबर कहते हैं ऐसी चीज़ को जो कि फियर ऑफ डेथ से रिलेट करे। इनका शुमार early American short story writers में भी किया जाता है, यानी वो राइटर्स जिन्होंने शॉर्ट स्टोरीज़ पर अर्ली स्टेजेस में बहुत ज़्यादा काम किया, उनमें भी इनको इंक्लूड किया जाता है। इनकी बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है साइंस फिक्शन की इमरजेंस में। साइंस फिक्शन एक ऐसी शॉर्ट स्टोरी की जॉनरा है जिसमें टेक से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड, पैरेलल यूनिवर्स, मल्टीवर्स, इन सारे कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लोर किया जाता है और इनको हम इन्वेंटर ऑफ डिटेक्टिव फिक्शन भी कह सकते हैं। डिटेक्टिव फिक्शन शॉर्ट स्टोरी का एक ऐसा जॉनरा है जिसमें एक क्राइम होता है और उसके बाद उसकी इन्वेस्टिगेशन वगैरह स्टार्ट हो जाती है और सारी की सारी स्टोरी उसी के राउंड अबाउट घूमती है। जिन मेजर थीम्स पे इन्होंने काम किया उनमें question of death including its physical signs, the effect of decomposition, concern of premature burial, reanimation of death and mourning, ये सब शामिल हैं। इनके राइटिंग स्टाइल की बात करें तो इनके राइटिंग स्टाइल में हमें हॉरर के एलिमेंट्स काफ़ी ज़्यादा नज़र आते हैं। अपने लिटरेरी वर्क में ये सटायर का काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं, ह्यूमर के एलिमेंट्स को काफ़ी ज़्यादा यूज़ करते हैं और इन्होंने काफ़ी ज़्यादा टेल्स और होएक्सिस पर भी काम किया है। होएक्सिस कहते हैं ऐसी टेक्निक को जिसमें डेलिबरेटली जो राइटर है वो फॉल्सहुड को फैब्रिकेट करता है ट्रुथ के साथ। आप इसे काइंड ऑफ रूमर भी कंसीडर कर सकते हैं। जॉनरा में the man of the crowd एक शॉर्ट स्टोरी है। शॉर्ट स्टोरी एक ऐसी राइटिंग को कहा जाता है जिसका राइटिंग स्टाइल प्रोज होता है और जिसकी लेंथ 1600 से लेके 20,000 वर्ड्स के राउंड अबाउट होती है। इस स्टोरी का टोन एक मिस्टीरियस और डिटेक्टिव स्टोरी वाला है और इसके मेजर थीम्स में loneliness, individuality, relationship between man and crowd वगैरह शामिल है। इसमें दो तरह के सिंबल्स का यूज़ किया गया है, डायमंड और डैगर का। डायमंड रिप्रेजेंट करता है इंसान में जितनी भी अच्छी खसूसियात होती हैं और डैगर रिप्रेजेंट करता है जो भी बुराई इंसान में मौजूद है।
जो मेन पर्पज़ है इस स्टोरी का वो है dual nature of human being, यानी राइटर हमें ये बताना चाहता है कि एक इंसान की शख्सियत में दो तरह के पहलू पाए जाते हैं। एक अच्छाई का पहलू है जो कि उसे अच्छाई की तरफ लेके चलता है और दूसरा बुराई का पहलू है जो कि उसे बुरे कामों की तरफ लेके आता है। स्टोरी का फर्स्ट मेजर कैरेक्टर है नरेटर का, जो कि एक ऑब्जर्वर भी है और ये कॉफ़ी शॉप में बैठा हुआ है। ये लोगों के क्राउड को देखता है, वहाँ से जितने भी लोग गुजर रहे हैं उनको ऑब्जर्व करता है, उन पर कमेंट्स पास करता है। लेकिन इसका मेन जो कंसर्न है वो एक ओल्ड मैन से है। वो ओल्ड मैन इसको काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है और नरेटर को ऐसे लगता है जैसे वो अपनी ही रिफ्लेक्शन देख रहा है उस ओल्ड मैन में। सेकंड कैरेक्टर है ओल्ड मैन का, जो कि एक मिस्टीरियस पर्सन है, तकरीबन 65 टू 70 ईयर्स ओल्ड है ये, और ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है नरेटर को। थ्रू आउट द स्टोरी ये चलता ही जाता है और नरेटर इसका पीछा करता है, लेकिन ओल्ड मैन कहीं भी नहीं रुकता और थक हार के नरेटर ही है जो कि इसका पीछा छोड़ देता है। स्टोरी के स्टार्ट पे नरेटर जर्मन बुक्स के बारे में बात करता है और बताता है कि कुछ बुक्स ऐसी होती हैं जो कि अपने रीडर को अलाउ ही नहीं करती कि वो उसे पढ़े। यानी कुछ बुक्स इतनी ज़्यादा कम्प्लेक्स होती हैं कि रीडर उनको पढ़ने के बाद भी ये नहीं समझ पाता कि ये कहना क्या चाहती हैं। इसी चीज़ को वो इंसानी किरदार से रिलेट करता है और बताता है कि कुछ इंसान जो होते हैं वो भी ऐसे होते हैं कि वो लोगों को नहीं बताना चाहते कि वो कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं या उनकी लाइफ में क्या चल रहा है। वो अपनी ज़िंदगी को सीक्रेटली गुजारते हैं और वो किसी को भी अपनी ज़िंदगी के बारे में कोई भी क्लू नहीं देना चाहते। अब होता कुछ यूँ है कि नरेटर इसी तरह के एक पर्सन से मिलता है जो कि उसे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। नरेटर तकरीबन 24 आवर्स उसका पीछा करता है, लेकिन वो उस पर्सनैलिटी के बारे में कुछ भी नहीं जान पाता और आखिरकार नरेटर खुद ही थक हार के उसका पीछा छोड़ देता है और उसे कहता है कि ये person the man of crowd है। अब स्टोरी के स्टार्ट पे हमें बताया जाता है कि जो नरेटर है हमारा वो एक सीरियस डिजीज़ का शिकार था, लेकिन रिसेंटली वो उससे रिकवर हुआ है और वो काफ़ी ज़्यादा फ्रेश फील कर रहा है। वो हर चीज़ में जो भी वो करता है, अपनी हर एक्टिविटी में वो काफ़ी ज़्यादा खुशी महसूस कर रहा है। और एक शॉप है जिसका नाम है डी कॉफ़ी शॉप, वो उसकी विंडो के करीब जाके बैठता है और वहाँ से बाहर जितने लोग हैं जो कि रोड से गुजर रहे हैं वो उनको ऑब्जर्व करता है। वो वहाँ से गुजरने वाले हर बंदे को देखता है और उन पे कमेंट्स वगैरह पास करता है। नरेटर कहता है कि कुछ चेहरे हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा खुश हैं, लेकिन कुछ चेहरे हैं जो कि बहुत ज़्यादा डिससेटिस्फाइड हैं और उदास हैं। फिर वो सीनियर क्लर्क्स और जूनियर क्लर्क्स के बारे में बताता है और साथ ही साथ वो कहता है कि हर बंदा अपने ड्रेस से, अपने फेशियल एक्सप्रेशन से और अपने हेयर कट से पहचाना जा सकता है। फिर वो कुछ लोगों को मेंशन करता है जिनमें pickpockets, gamblers, soldiers, street beggars, sweepers, young girls और मोंकी एग्जीबिटर वगैरह शामिल हैं। अब ये वो लोग थे जो कि नरेटर की अटेंशन अपनी तरफ खींच नहीं सके, लेकिन इन सब लोगों में, इन सब लोगों के हजूम में एक पर्सन है जो कि नरेटर की अटेंशन अपनी तरफ खींच लेता है और उसे काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। वो एक ओल्ड मैन था जो कि 65 टू 70 ईयर्स ओल्ड था। उसका जो फेस था वो रिफ्लेक्ट करता था वास्ट मेंटल पावर को, उसकी कूलनेस, उसका मैलिस, उसकी ब्लड थर्स्ट, उसका एक्सेसिव टेरर और इंटेंस डिस्पेयर।
नरेटर कहता है कि ओल्ड मैन को देख के वो बयक वक्त काफ़ी ज़्यादा हॉरिफाइड भी होता है और काफ़ी ज़्यादा फैसिनेटेड भी होता है। हमने स्टार्ट में बात की थी कि इस स्टोरी में राइटर ने इंसान में पाए जाने वाली जो ड्यूल नेचर है उसको इलेबोरेट करना है, तो उसी को नरेटर की ज़ुबानी बताया जा रहा है कि नरेटर जो है वो इंसान की अच्छाई से फैसिनेटेड हो गया, लेकिन जो उसके अंदर हॉरर के एलिमेंट्स थे, ईवल एलिमेंट्स थे, वो उनकी वजह से हॉरिफाइड हो गया। अब जो ओल्ड मैन होता है वो चलना स्टार्ट करता है और नरेटर उसका पीछा करता है, उसे फॉलो करता है। ओल्ड मैन एक क्राउड में जाता है और उनमें जाके वो डिसअपीयर हो जाता है, लेकिन नरेटर उसको ढूंढता है और आखिरकार वो उसे ढूंढ लेता है। नरेटर ओल्ड मैन की ड्रेसिंग के बारे में बयान करता है कि उसका जो ड्रेस था वो काफ़ी ज़्यादा फिट था, लेकिन काफ़ी ज़्यादा रैग था, फटा हुआ था। उसने अपने ड्रेस में डायमंड और डैगर को अटैच किया हुआ था। अब ये दो सिंबल हैं इस स्टोरी में। डायमंड रिप्रेजेंट कर रहा है इंसानी ज़िंदगी में जितने भी अच्छे पहलू हैं उसको, और डैगर रिप्रेजेंट करता है जो इंसानी शख्सियत में बुराई होती है उसे। अब क्या होता है कि रात हो जाती है और हर तरफ काफ़ी ज़्यादा धुंध पड़ने लग जाती है। कुछ देर बाद बारिश स्टार्ट हो जाती है और लोग बारिश से बचने के लिए शेल्टर ढूंढना शुरू कर देते हैं, लेकिन जो ओल्ड मैन है उसके बिहेवियर में कोई भी चेंज नहीं आता और वो बारिश में भी चलता रहता है और नरेटर उसका पीछा करता रहता है। ओल्ड मैन काफ़ी ज़्यादा रोड्स को क्रॉस करता है और वो क्रॉस स्ट्रीट में पहुंच जाता है। वहाँ वो कुछ देर चलता है और उसके बाद वो स्केयर स्ट्रीट में चला जाता है। रात का मौसम होता है, ठंडी हवा चल रही होती है और बारिश भी हो रही है, लेकिन ओल्ड मैन बिल्कुल भी इंटरप्ट नहीं होता इन सारी की सारी चीज़ों से, बल्कि वो मज़ीद क्विकर और फास्टर हो जाता है। अब स्ट्रीट जो होती है वो काफ़ी ज़्यादा बिजी होती है और ओल्ड मैन डिफरेंट शॉप्स में जाता है, वहाँ जाके चीज़ों को देखता है, उनके प्राइजेस वगैरह पूछता है, लेकिन कुछ भी नहीं खरीदता। तकरीबन ग्यारह बजे का टाइम हो जाता है और जो शॉप्स होती हैं वो बंद होने लग जाती हैं, लेकिन ओल्ड मैन अभी भी चल ही रहा होता है और वो चलते चलते दोबारा डी कॉफ़ी शॉप के सामने ही आ जाता है। स्टार्ट कहाँ से किया था उसने चलना? डी कॉफ़ी शॉप से। कहाँ पहुँच गया? दोबारा डी कॉफ़ी शॉप पहुँच गया। अब चूंकि रात हो गई थी तो डी कॉफ़ी शॉप का एरिया काफ़ी ज़्यादा डेजर्टेड हो जाता है, वीरान हो जाता है, लेकिन ओल्ड मैन अपनी वॉक जारी रखता है और वो चलते चलते एक रिवर पे पहुँच जाता है। उसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा रोड क्रॉस करता है और सिटी में जो थिएटर्स की लेन थी वो वहाँ पहुँच जाता है और अगेन एक क्राउड में डिसअपीयर हो जाता है। कुछ देर बाद क्या होता है कि जो वो क्राउड होता है वो काफ़ी ज़्यादा थिनर होने लग जाता है और ओल्ड मैन जो है वो बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल फील करता है, इसलिए वो अपना रास्ता ही चेंज कर लेता है। अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि जो नरेटर है वो क्यों उसका पीछा कर रहा है? बेसिकली नरेटर को ऐसे लगता है कि जैसे ओल्ड मैन उसका खुद का रिफ्लेक्शन है, वो अपने खुद के रिफ्लेक्शन को उस ओल्ड मैन में देख सकता है, इसीलिए वो उसका पीछा करता है। अब चलते चलते क्या होता है कि ओल्ड मैन एक बार में जाता है और वहाँ जाके फिर एक क्राउड में डिसअपीयर हो जाता है। उसके बाद वो बाहर से बाहर निकलता है और मज़ीद कुछ रोड क्रॉस करने के बाद वो दोबारा डी कॉफ़ी शॉप पे पहुँच जाता है। यानी वो चले कहाँ से थे? डी कॉफ़ी शॉप से। फिर कहाँ पहुँच गए? डी कॉफ़ी शॉप पे। उसके बाद फिर दोबारा वहाँ से चलते चलते अगेन वो डी कॉफ़ी शॉप पर ही पहुँच गए। वहाँ काफ़ी ज़्यादा लोगों की गहमा गहमी होती है, लेकिन ओल्ड मैन है कि वो बिल्कुल भी थकावट नहीं महसूस करता और वो चलता जाता है। लेकिन अब नरेटर उसका पीछा करना छोड़ देता है और वो उसे कहता है कि ये है the man of the crowd, यानी हजूम का आदमी।
वो कहता है कि he was like a book that does not permit itself to be read, he was better left alone, unchased and unfollowed. और यहीं पे इस स्टोरी का एंड हो जाता है। बेसिकली इसमें राइटर ने इंसान की जो शख्सियत में ड्यूल नेचर है, अच्छाई और बुराई की, उसको डिस्कस किया है और साथ ही साथ बताया कि कुछ लोग होते हैं जिनको अकेले रहना और सीक्रेट लाइफ को गुजारना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। वो अपनी लाइफ के बारे में किसी को भी किसी तरह का क्लू नहीं देना चाहते कि वो कैसी ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उनकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है, बल्कि उनको अकेले रहना पसंद होता है। Thank you so much for watching this video. If you like the video, hit the like button, subscribe the channel and press the bell icon.